कई बार लिप्स पे लिपस्टिक अप्लाई करने से या पॉल्यूशन की वजह से हमारे लिप्स चैप्ड और रैश हो जाती है और लिप्स पे एक डेड स्किन की परत जैसी पड़ जाती है। तो इसका क्विक सॉल्यूशन आपके लिए आज मैं लाई हूँ, जो कि है ये Good Vibes का Lip scrub. ये आप देख सकते हो, ये कुछ ऐसा सा है। Hello everyone, wellcome back to my YouTube channel. आप सब कैसे हो? I hope you all are doing well. मैं हूँ मौसमी। आज मैं बात करने वाली हूँ Lip scrub के बारे में, जो कि lemon lip scrub है। Lemon सिट्रस हमारे लिप के टेक्सचर को बेहतर करने के साथ साथ हेल्दी और नरिश्ड भी करती है विद विटामिन सी। ये शुगर बेस्ड Lip scrub है जो लिप्स को सॉफ्ट और सपल बनाती है। इस Lip scrub में जो फॉर्मूला है वो लिप्स को यूवी और डैमेज होने से बचाती है, लिप्स को एक्सफोलिएट भी करती है और इसके कंटिन्यूस यूज़ करने से लिप्स हेल्दी और सॉफ्ट और सपल भी होती है। लिप्स के ऊपर जो डेड स्किन सेल की परत होती है वो वो भी हट जाती है। ये क्रुएल्टी फ्री है, पैराबिन फ्री है। इसके कई और वेरिएंट है इस, इस Lip scrub के Good Vibes ब्रांड में। तो मैंने ये Lemon का लिया है। तो अब मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बता देती हूँ थोड़ा सा। इसमें है cold pressed sunflower oil, rock and sugar, beeswax, cocoa butter, vitamin E, lemon essential oil, lemon citrus oil है। और इसकी सेल्फ लाइफ टू ईयर है। इसमें एट ग्राम प्रोडक्ट है और इसका प्राइस है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़, जो कि बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली है। अब मैं इसको थोड़ा सा आपको पास से दिखा देती हूँ। इसके जो भी इसमें लिखा हुआ है इस कार्डबोर्ड के पैकेज में, इसको पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, फिर इसको खोल के मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरह का अंदर में अंदर से दिखता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप इसको पास से देख लो। ये है Good Vibes का lemon lip scrub. यहाँ पे एट ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। ये कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है और इसके जो की इंग्रेडिएंट्स है ये पीछे में इस तरह से मेंशन किया हुआ है। देखो, मैं बहुत पास से आपको दिखा रही हूँ।
अब इसको मैं अंदर से खोल के दिखा देती हूँ कि इसके अंदर ये किस तरह का है। ये कुछ इस तरह के ट्यूब से, ट्यूब के इसको क्या बोलते हैं, टब जैसी एक प्लास्टिक की ये कंटेनर है और ये कुछ इस तरह से रोटेट होके खुलती है। ये मैंने कई, मैं कई दिनों से इसको यूज़ कर रही हूँ। ये ऑलमोस्ट ख़त्म होने पे है। मैं इसको दूसरा परचेस करने वाली हूँ क्योंकि ये प्रोडक्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। ये देखो कुछ इस तरह का टेक्सचर है। बहुत ही खूबसूरत पैकेजिंग में ये प्रोडक्ट आती है। क्यूट सा ये डब्बा भी है। इसका टेक्सचर देखो आप, ये कुछ इस तरह का है। थोड़ा सा ये क्रीमी है और इसमें क्योंकि इसमें सनफ्लावर ऑयल दिया हुआ है, Lemon ऑयल है, तो ये थोड़ा ऑयली है और ये थोड़ा सा आपको सॉल्ट जैसा है क्योंकि ये स्क्रब है इसलिए थोड़ा सा सॉल्ट जैसा है। ये देखो, ये कुछ इस तरह का है। इसको आप होठों के ऊपर लगा के ब्रश करने के बाद आप पहले मुंह को धो लें, उसके बाद अपने होठों पे इसको थोड़ा सा अप्लाई कर लें। थोड़ा सा क्वांटिटी लेके होठों के ऊपर अप्लाई करके इसको दो मिनट तक इसके, इससे आप अगर अपने लिप्स को रब करते हो, उसके बाद लिप्स को पोंछ लो या फिर धो भी सकते हो आप पानी से, तो उसका इफ़ेक्ट बहुत ही अच्छा रह। इसका टेक्सचर आपने देखा। अब मैं अपने होठों पे, अपने लिप्स पे आपको लगा के इसको रब करके थोड़ा सा मैं स्क्रब करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखो, आप मेरे होंठ देख रहे हो। अब मैं लिप्स पे इसको अप्लाई कर लिया है मैंने। अब अपने लिप्स को इसे स्क्रब कर रही हूँ। इसको रब करने से इसके अंदर जो ऑयल है वो बाहर निकल आती है और होंठ में एक मॉइस्चर छोड़ जाती है। आप देख सकते हो इसके अंदर से ऑयल निकल रही है और ये धीरे धीरे पिघल जाती है।
ये देखो इसके अंदर का पूरा ऑयल निकल गया है। अब देखो इसका इफ़ेक्ट आप देख सकते हो, मेरे होंठ बिल्कुल सॉफ्ट, सफल और प्लम्पी हो गए हैं। इसके अप्लाई से आप देख सकते हो मेरे लिप्स।
तो ये था मेरा आज का product review friends. I hope आपके लिए ये हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा तो प्लीज़ uh, मेरे videos को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और uh, मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. Stay safe, stay blessed friends. Bye bye.